नमस्कार, Grand Asian News के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है, तमाम खबरों के साथ हाजीर हो मैं संजेद उबे आईए नज़र डालते हैं आज की हेड्लाइन्स पर दुर्ग जिला अस्पताल में बीती रात हुई मारपीट की घड़ना सुरक्षा गाड़ोंने की परिजनों से मारपीट दुर्ग पुलीस कर रही विवेचना तेवारी सीजन में दुर्ग पुलीस एक्शन मोट पर बैंक अधिकारियों के साथ की बैठक और एसार हॉस्पिटल एर रिसर्ट सेंटर चिकली में निशूल क स्वास्त परिशन शिवीर 20 अक्टूबर से दस दिवसिव शिवीर में बीमारियों की जाज कर किया जाएगा उपचार रामनगर मुक्ति धाम में 20 वर्षों से मोक्ष प्राप्ती की आस में रखे चालिस अस्थी कल्षों का विसर्जन करेगी स्वर्गधाम सेवा समिती अब खबरे विस्तार से हेट स्पीच मामले ने कांग्रेस ने सुनाओ आयोक्षे लिखी शिकायत की है यह शिकायत केंद्री ग्रह मंत्री अमिज्शा पूर्व सियम रमन सिंग और प्रदेश अध्यक्ट अरुन शाओ के खिलाफ की गई हैं कॉंग्रेस ने आरोप लगाया है कि ग्रह मंत्री अमिज्शा अच्छतिज गड़ आकर भढ़काव भाशन देकर गए हैं दंगे भढ़काने की कोशिश करत से रोका जाना चाहिए कॉंग्रेस संचार विभाग के अध्यक्ट शुशील आनंश शुकला ने ग्यापन सौपने के बाद पत्रकारों से चर्चा में केंद्री ग्रह मंत्री अमिज्शा के अलावा भाश्पा प्रदेश अध्यक्ट अरुन साव और राजनांगाओं के प् स्ट्रीक तमुक के निर्वाचन पदाधिकारी ने मामले को सुनने के बाद आश्वाशन दिया है कि विधी समत कारवाई की जाएगी दुर्ग जिला अस्पताल में इलाज के लिए आये मरीज और उसके परिजनों के साथ अजीब ही घटना घटित हुई जिसके बाद परिजनों द्वारा इसका विरोत करते ही अस्पताल के स्टाफ और मौजूद गाड़ों ने मरीज के परिजनों की जमकर पिटाई की जिसके बाद मरीज को जिला अस्पताल से रेफर कर शंक्राचार अस्पताल ले जाया गया जहां इलाज के दौरान मरीज की मौत हो गई दुर्ग जिला अस्पताल में मंगलवार को कैम्प शेतर निवासी शवन कुमार को इलाज के लिए जिला अस्पताल लाया गया था जिसमें मरीज के सीर में चोटे थी वो बात बात पर सभी को मारने दोड़ रहा था इस पर डॉक्टर ने उसका हाथ बांद कर उसे अस्पताल में कैजवल्टी के पास फर्स पर लिटा दिया ये देखकर शवन और उसकी बहन वो परिजन भड़क उठे जिसके बाद इस बात को लेकर डॉक्टर से विवाद करना शुरू कर दिया विवाद बढ़ने पर वहां भेड लग गई वहीं मिली जानकारी के अनुसार बात बढ़ने पर डॉक्टर ने गाड को इशारा किया और गाड ने मिलकर परिजनों को जम कर पिटाई कर डाली जिसके बाद परिजनों और गाड के बीच में जम कर मार पिट हुई इलाज कराने परिजन के साथ पहुँचे मरीज ने अस्पताल के गाड के साथ किसी बात को लेकर बहस की जिसके बाद ही वहां मौझूद सभी गाडों ने मिलकर पहले तो मरीज के हाथ बांग कर जमिन पर लिटा दिया फिर वहीं परिजनों के द्वारा किये गए विरोद के बाद वहां मौझूद सभी गाडों ने मिलकर उसकी पिटाई शुरू का डाले इस घटना के दवरान अस्पताल परिसर में भीड बढ़ने लगी और अस्पताल प्रबंधन तक बात पहुँच गई झालों आदर शुर्ट वास पिटाः ने बात लिटानुद लिटा विरोड ने मिलकर पाले जिसके बाद अस्पताल ने बढ़ते विवात की खबर से मौके पर पहुंची पुलीस ने मामला शांत कराया और परीजन मरीज को शंकराचारी हास्पिटल ले गए जहां शवन कुमार की इलाज के दौरान मौत हो गई जिसे नाराज परीजनों ने जिलास्पताल के स्टाफ पर आरोप लगाते हुए मामले की निस्पक्ष जास की बात कही इस मामले में दिरुग स्ट मनिशंकर चंद्रा ने कहा है कि दोनों पक्ष्टों में से किसी ने भी शिकायत नहीं दिया है शिकायत मिलने के बाद ही कारवाई की जाएगी मामला सार ऐसा था कि वहां पर जैसी पेशेंट को लेके गए हैं रात में भरती के हैं और साम तक मतलब जैसे कि आपन 14 तरफ से बढ़ता की हैं और 16 तरफ तक मतलब कुछ इलाज नहीं ना कोई रिस्पॉंस ना कोई पूछ नहीं आ रहा है तो उस वज़े से पेशेंट को पूरा पानी खाली करें दो दिन तीन दिन का समय थोड़ी लगता है ना कोई डाक्टर आके कुछ बो रहा है ना कुछ टेबलेन दे रहा है और उसके बाद बतीजी और पापा थे वो लोंग बोले तो यह लों उनसे साब गाली गलोच कर रहे हैं और बाद में जब पेशें से ज्यादा कुछ लेडिस लोंग थे और पूरे इवाड़े गार थे मेरे पर आचाना से हाथा भाई करने लगए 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 क्या कर रहे हैं आप लोंग मेडिकल समार रहे हो पेशेंट को देख रहे हैं पुरा बलड नहीं कर रहा है तो बोलते तू को नहीं है भाई को मारे बजीजी-कंदा तोड दी मेरे मुफाल दी मेरे नहीं से ठ थिससे अब और मिर्तव ऊंपनाा करये है जहां लेके जाना जाओ ऑ玩े में थाने वाले भी आयाते थाने वाले बोले कि आप कहा लेकि जाना चीतम इप लिए यहां तो यहां तो यहां दोने के जाएं करक गारा गया उसको और बहुत जादा उसको किया गया है तो मेरे भाई को वो लोग गार्ड के दवारा गार्ड हैं गार्ड लोग को मैं अच्छी से पहचान रहा हूं और उन लेडिस में थेक्तों को जो हासरी है और वो खुद ऐसे छेंडिल निकाल के मारी हो भाई के सर में स्रवार करके वो इलाज कराने के लिए जीला होस्पीटल लाया हुआ था च्योंकि वो मानसिक रोगी था और वो हास्पीटल में ड़क्रों को पर हमला कर रहा था इस पर उसको बांध कर रखा गया था बाद में मरीज के परिजनों के साथ सुरक्षा गार्ड उने रिपोर्ट आयों सब्सक्राइब करने की जाएगी ग्रेंड एसीएन नियूस के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट त्योहारी सीजन को देखते हुए दुर्ग पुलिस ने सुरक्षा की द्रिष्टी से सभी बैंक अधिकारी और कर्मचारियों की बैठक लेक दुर्ग सेस्पी मनिशंकर चंद्रा ने शहर के सभी बैंक अधिकारियों की बैठक बुलाई जिसमें सावधानी रखते हुए जरूरी दिशा निर्देश दिये गए इस दोरान दुर्ग सेस्पी ने बैंक की अधिकारियों को तेवहारी सीजन में भिरभार को देखते हु परे अलार्म और संदिग्द व्यक्ति नजर आते ही इसकी सूचना ततकाल पुलिस को देने की बात कही इस संब्मन में दुर्ग सेस्पी ने अपनी प्रतिक्रिया दी बैंक की अधिकारियों को मीटिंग लिए गया है तैहारी सीजन और भिरभार के समय को देखते हुए उनको बतायागा कि CCTV को ठीक कर ले उनको बार बार चेक करे इसके अलावा कोई संदिग्द वेक्ति अगर आपको इसको दिखता है तो उसको निकरतन थाने में सूचना दे इसके अलावा अपने अलाम सिस्टम वगरा है या सुख्षा के जो भी मानक उनको है उनको सबको चेक कर ले और आगे की कारवाई समिसित करें तो इसमें सभी ब्रेंग जितने भी प्राइवेट बैंक है सरकाई बैंक है सभी के मैनेजर को यहां पर बुलाया गया था और से नसीम फारुकी की रिपोर्ट यहां वक्त है एक छोटे से ब्रेक का बने रही है ग्रेंड एशियन न्यूस के साथ निव स्टाव सार्वजनिक श्री श्री दुर्गा पुजा उत्सव समिती समिती का 29 वर्ष व्रिंदावन की चली ज्छांक्या साथी श्री कृष्ण की लिलाव का वर्णन न्यूस विका समिती वाड 22 प्रगतिनगर कुरूत फिलाई आप सभी मातरानी का दर्शन लाब ले ने आवश्य पहुंचे भारती सिल्क एक्सपो 2023 हैंडलों वह हैंडी क्राफ प्रदर्शनी जो कि इन दिनों सूरिया मौल के सामने ग्राउंड में लगी हुई है शहरवासियों की पहली पसंद बने इस प्रदर्शनी में 50,000 से जादा वरैटियां उपलब्द है तेवारी स हजार से जादा वस्तों का संग्रह उपलब्द होने के कारण रोजाना हजारों की संख्या में यहां पर लोग पहुंच रहे हैं स्रीकिष्णा हस्तशिल्प ग्राम उद्योग समीती की दत्वा उधान में लगी प्रदर्शनी में देश के विभीन राज्यों की विशाल शि स्थानी चुनर सुपारी मुखवास जैपूरी सूट है तो वहीं उत्तर प्रे से लखनवी चीकन सूट कुर्टा पैजामा शर्ट बनार सी सिल्क साडी है हर्याना से बैट शीट कवरनेट खादी ड्रेस मटेरियल सूट आदी है तो वहीं देश की राजधानी दिल्ली से है लुंग ड्रेस मटेरियल फैंसी लेडिस टॉप फैंसी लेडिस चपल लैदर बैग लैदर बैल्ट पर साधी है तो साथी साथ कुलकाता से काथा सिल्क साडी फैंसी ड्रेस मटेरियल कुलकाता कॉटन साडी वर टॉप कुलकाता जूट बैग है महरास्ट से फैंसी लेडिस चपल, स्पेशल कॉटन साडी इवं ड्रेस मटेरियर तो साथी साथ गुजराज से बेबी ड्रेसिंग, दिवान सेट, गुजराती नमकिन, चणिया चोली, गुजराती टॉप आदी है और बताना चाहेंगे कि जम्मो कश्मीर से कश्मीरी टॉप सूट, एम्बरॉडरी ड्रे बिहार से भागलपूरी सिल्क साडी, सूट, ड्रेस मटेरियल, मधुबनी पेंटिंग, आयुर्वेदिक हेर ओल, हैदराबास से नैचरल पल्स, हैदराबादी मोती जवेलरी, हैदराबादी साडी, सूट, ड्रेस मटेरियल है तमिल्लाणू से विंडो कॉटन, डोर कॉटन पिलो कवर डोर मैट है तो ओडिशा से कुरेशिया बेबी सूट टेबल मैट सादी है इतना ही नहीं सहारनपूर के खुबसूरत फरनीचर सहसा ही लोगों को अपनी तरफ आकर शित कर रहे हैं कांदारों नहीं बताया कि उनके पास किस रेंज के किस वराइटी के सामानों प्ल जट के अनुसार मनपसंद खरीदारी करने भारती सिल्क एक्सपो अवश्य पहुंचे हमारा पता भारती सिल्क एक्सपो सूरिया मौल के सामने जुन्वानी रोड इस्पृति नगर भिलाई ग्रेंड एसीन नीउस के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट नवश्कार अब टीवी देखना सिरियल देखना धार्मिक चैनल देखना 36 गड़ी नीउस देखना 36 गड़ी गाने देखना और भी आसान जिहां ग्रेंड एसीन भिलाई आपके लिए लाया है एक शानदार पैकेज ग्रेंड महापैक जिहां जिसमें आप पाएंगे 40 से भी जादा HD चैनल Star, Z, Sony, Colors, Sports, Entertainment, Movie, Cartoon 40 लोकल चैनल जिसमें 36 गड़ी चैनलों के साथ सूफी टीवी, गुर्बानी, कॉमेडी, बॉलिवूड, हॉलिवूड, फिल्मी गाने, सभी भाशाओं के चैनल जैसे सिंधी, तेलगू, तमील, मलियाली, उडिया, गुचराती, पंजाबी, मराठी, बंगाली एवं अन्ने भाशाओं के चैनल साथी साथ तीन लोकल न्यूज चैनल, ग्रेंड एसेन न्यूज, ग्रेंड न्यूज लोकल और ग्रेंड न्यूज राश्ट्री, तो जल्द इस ओफर का लाव उठाएं, मात्रे 350 रुपे में, जी हाँ, सिर्फ 350 रुपे में ये सारे पेकेजिस आपको दिये जा रहे हैं, तो आज ही संपर्क करें अपने केबल आउपरेटर या ग्रेंड एसेन भिलाई आफिस, तो हमारा नंबर है 0788-4011-778, आप जल्दी संपर्क कर सकते हैं और इस ओफर का लाव उठा सकते हैं, आयर्वेद एक्क्यूप्रेशर थेरपी सेंटर, चर्म रोग, दाद खाच, खुज़ की चेला पर किसी प्रकार की जाईयां, दाग धब्बे, फोरी फुनसी, प्रेगनेंसी, स्ट्रेच मार्क आधी का गैरेंटिड इलाज, जी हाँ, आयर्वेदिक एक्क्यूप्रेशर थ आयर्वेद द्वारा बिना ओप्रेशन की बावसिर भाकंदर हैड्रुसिल गुप्तरोग चर्म रोग का इलाज किया जाता है। पिशाब में जलन, सुप्न दोष, शारेरी कमजोरी, ठकान आधी बीमार्यों सहीत, हाइड्रुसिल का बिना ओप्रेशन गैरेंटिड इलाज, महिया गुप्तरोग बावसिर भाकंदर फिशर का बिना ओप्रेशन जड़ से गैरेंटिड इलाज, महवारी गरवड़ी, सफे 99816 59182 मेरे देश की धर्ती सोना उगले उगले हीरे मोती जी हाँ धान का कटोरो कही जाने वाले 36 गड में खेतों में काम आने वाले हर्विस्टर उच्चो कालिटी बगुडवत्ता के दुर्ग कमला मोटर्स में प्लग पानिसर एग्रोटिक हर्विस्टर कमबाइन मजबूती का हाथ किसानों के साथ पानिसर एग्रोटिक हर्विस्टर कंबाइन मजबूती का हाथ किसानों के साथ पानिसर 5C 9500 डिलक्स मॉडर्ण पानिसर एग्रोटिक हर्विस्टर कंबाइन मशीन क्रिशकों की सुविधा का ख्याल रखते हुए अब हार्वेस्टर मशिन कमला मोटर्स में उपलब दाए साथ ही साथ तब दरह के हार्वेस्टर हमारा पता कमला मोटर्स जी ए रोड गंचपाराद दुर्ग तो देर किस बात की है बियम्शा सूपर मल्टी स्पेसलीटी हॉस्पिटल 24 घंटे आपात काली सुविधाएं जिसमें मौडलर ऑपरेशन थीटर से सुसजित 36 गड़ के प्रतिष्ठित नियूरो फीजियेशन नियूरो सर्जन की सुविधाओं के साथ साथ उघटना में घायल मरीजों के लिए विशेश ट्रामा आइसीउ की सुविधा अपलब्द है हॉस्पिटल में हिदरो पुझेशग्यों की टीम के साथ एडवांस कैटलर की सुविधाएं साथ ही जिसमें एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी, पेश्मिकर की सुविधा अपलब्द है हॉस्पिटल में मेडिकल आइसीउ, सर्जिकल आइसीउ, एनाइसीउ, बर्न यूरेट के साथ टालेसिस की सुविधा 24 घंटे अपलब्द है हॉस्पिटल के सभी वाट एर कंडिशनर होने के बावजूद, सबसे किफायती दरों में अपलब्द जनरल वाट, प्राइवेट ट्रून, डिलक्स रूम, सुविधा अपलब्द है हॉस्पिटल में गायनिक डॉक्टर्स की एक्सपर्ट टीम नॉर्मल डिलिवरी एवं सिजेरियन के लिए सुविधा 24 घंटे अपलब्द है साथी साथ महिला एवं बच्चों के लिए अलग अलग वाट की सुविधा अपलब्द है हॉस्पिटल में सभी प्रकार की जाँच जैसे MRI, CT scan, sonography, 2D, eco, ECG, EEG, endoscopy, x-ray, खुन एवं पेशाब की जाँच की सुविधा बेहत किफायती दरों में उपलब्द है हमारा पता बेम्शा हॉस्पिटल एवं मेटिकल रिसर्च सेंटर शाहती नगर सुपिला फिलाई फोन नमबर 37730-7711, 37730-7712 धरतिसु नहरी अंबर नीला हर मौसम रंगीला ऐसा देश है मेरा हां ऐसा प्रदेश है मेरा खेतों में लहलाहती इन फसलों को देन है हार्विस्टर मशीन की जिहां केस कमबाइन हार्विस्टर मशीन खेतों में अहम भूमे का निभाते हैं उच्छे क्वालिटी उच्छे गुणवत्ता के केस कमबाइन हार्विस्टर मशीन कमला मोटर्स में उपलब्द है देश और विदेश के किसानों की पहली पसंद मल्टी क्रॉप केस कमबाइन मशीन किसान खुशाल तो देश खुशाल केस का वादा खर्चा कम काम जादा किसान ग्राकों की मांगों पर खरा उतरने वाले कमला मोटर्स में केस कमबाइन मशीन उपलब्ध है इस कंबाइन हार्वेस्टर मशीन हमारा पता कंबला मोटर्स गंजपारा जी इरोट दुर्ग मुवाइल नमबर ब्रेक के बाद आपका स्वागत है महिलाओं को स्वारोजगार से जोडने समाज सेवी राजू चंदा दुरा वैशाली नगर विधान समद छेटर के प्रत्यक वाडों में स्वारोजगार मुलक प्रशिक्षण शिविर आयुजित किया जा रहा है प्रशिक्षन प्राप्त अनेको महिलाय आज स्वयम का रोजगार संचालित कर रही है महिलाओं को स्वालंबी बनाने और महिला उत्थान को लेकर पिछले दो वर्षों से कारे कर रही समास सेवी राजु चंदा द्वारा अब तक हजारों महिलाओं को स्वारोजगार मुलक कारे करमों का प्रशिक्षन देकर रोजगार से जोड़ा जा चुका है राजु चंदा की बदोलक अनेकों महिलाय आज सिलाई कड़ाई और व्यूटीशियन जैसे कोर्स का प्रशिक्षन प्राप्त कर स्वयम का रोजगार संचालित कर रही है वैशाली नगर विधान सवाच्छेतर की सैकुडों महिलाएं प्रशिक्षन प्राप्त कर रही है स्वारोजगार मुलक प्रसिक्षन से जुड़ने विभीन वाडों की महलाएं राजू चंदा से संपर्ग कर उन्हें अपने वाड में प्रसिक्षन शिविरों का शुभारम करने लगातार आमंतित करती रही हैं जिसकी वज़ा से अने को घहरूलू महलाएं सिलाई कड़ाई व्यूटीशन जैसे प्रसिक्षन का कोर्स कर चुकी हैं समास से भी राजू चंदा ने बताया कि उनका उद्देश एक मात्र यही है कि महलाएं स्वरोजगार से जुड़कर स्वयम अपने पैरों पर खड़ी हो सकें किस तरह को प्रसिक्षर दिया जाते हैं सिलाई और पारलर वो मेरा उद्देश था कि हर महिला हर बेटी हर बच्ची लोगों को अपने पैरों में कड़ा करने के लिए तो मैं करती रहती हूं अभी तक तो मेरे पास में कम से कम एक देर लाग मेलाएं कर चुकी है और फिर से एक बार और इन लोगों का कहना है कि हमारे वाड में आईए तो बहुत सारे वाड के लोग सौकत बहुत अच्छा करते हैं और उन लोगों को सीखने की बड़ी तमन्ना है तो मा यही दे सकती है कि अपने बचों को dec da करना चाहते तो बच्छे पर में खड़े होने के लिए तैयार है तो मुझे क्या है मेरे पास जो दरौर है मैं बच्चों को दूंगい और आगे भी भड़ाते रहूँ में जितना तक रहोंगे तब कि हम बता नहीं सकते हैं, ना बेटियों के लिए कुछ है, ना बहुँं के लिए कुछ है, ना माओं के लिए कुछ है, कुछ भी नहीं है, हाँ, हमारे विदायक जो जेवेंद्रियादों है, वहां पे उन्होंने बहुत बड़ा पहल किया, और आज सब बेटिया और उनकी जि स्वारोजगार मुलक कार्यों से महिलाओं को जोड रही राजू चंदर से जुड़ी अन्य महिलाओं ने अपनी प्रतिक्रिया दी नमस्ते, मैं एकता मेला संटी सिक्षटी हूँ, वैपून धाम, कैम्टू, काजी नगर बख्री सेकर्ड में हम लोका सेंटर चल रहा है और हर सेंटर में सो सब्सक्र महिलाएं प्रशिक्षटन दे रही है, यह सब अम्मा ची के बुगारा किया जा रहा है, सिलाओं और प्रशिक्षटन दिया जा रहा है और अधुरों प्रिधान से पह रशाली नगर से काम करें, और यह काम करें मैं एकता महिला समीटी से तो मोरती बॉरा क्राम दहीं हुए। महिलाओं के लिए शिलाई और पादलर का कोर्स कराने में अम्मा के साथ योगदान करती हुए। मैं खासिदास, गुरूद, गूख का धाचा बान सब्सक्राइबू हुए। मैं अम्मा के सुदूरी हुए। येट्ता महिला समीटी की सर्दशकी शरूइ। उर हम लोग सुपेला मंदेन दो वोड Ś raptor में में मूद्यूकित है. और यहां मैं बनार बाहु ऐन पशुछा है। व्योदान की लिए। बाराल महिला उत्थान को लेकर राजू चंदाद्वारा किया जा रहा यह कार्य सरानी है प्रशिक्षा संबंदि समस्त सामग्री राजू चंदाद्वारा स्वयं निशुल्क महिलाओं को उपलब्द कराई जाती है किसी तरह का कोई शूल का महिलाओं से नहीं लिया जाता यही वज़ा है कि वैशाली नगर विधान सभाचेतर की हजारों महिलाए राजू चंदा को आज अम्मा के नाम से संबोधित करती है Grand Asian News के लिए संजय दुबे SR Hospital and Research Center चिकली में 20-31 अक्टूबर तक निशूल का स्वास्त परिक्षण शिवीर आयोजित किया जा रहा है शिवीर में फीजियो थेरेपी, दंत रोग एवं नेत रोग विशेशक के अपनी सेवाई देंगे अंचल के मरीजों को निशूल का स्वास्त सेवाई प्रदान करने के उद्देश से SR Hospital and Research Center चिकली द्वारा आगामी 20-31 अक्टूबर से निशूल का स्वास्त परिक्षण शिवीर आयोजित किया जा रहा है दस दिनों तक चलने वाले निशूल का स्वास्त परिक्षण शिवीर में फीजियो थेरेपी विभाग दंत रोग और नेत रोग विशेशक डॉक्टर अपनी सेवाई प्रदान करेंगे शिवीर में स्वास्त परिक्षण में डिजिटल एक्सरे पर 50% की छूट रूट कैनल मात्र 500 रुपए में खून जाच में 50% की छूट और दातों की कैपिंग फिक्स रिमूवेबल में 50% की छूट परदान की जाएगी शिवीर की जानकारी SR Hospital and Research Center चिकली के चेयर्मेन संजेतिवारी एवं दंत रोग विशेशक डॉक्टर सौरप कुआज सी ने दी नमस्कार मैं संजेतिवारी चेयर्मेन SR Hospital and Research Center चिकली दुरूग आप सभी को नौरात्री की हार्थिक बधाई एवं धेर सारी शुब कामना है नौरात्री के शुब वशर्पर SR Hospital चिकली में दिनान 20 अक्टूबर 2023 से 31 अक्टूबर 2023 तर निशूख स्वास परिछन सिवीर का युजन किया गया है जिसमें दंत रोग विभाग, फिजोथरेपी विभाग एवं नेतर विभाग में निशूख जो है वो सेवाय प्रदांग की जाएगी फिजोथरेपी विभाग के डॉक्टर निशूख फिजोथरेपी प्रदांग करेंगे दंतरोग के विभाग के डॉक्टर दातों में चिन्निक जो है विमारिया उसका निशुल्ग जो इलाज करेंगे इसी प्रकार नेतरोग विभाग में आपको किजाज निशुल्ग की जाएगी चेतर की जनता को पुना नौडाती पौर की डेल सारी बधाई यम हार्दिक शुप कामना है माता दुर्गा आप सभी की मंगल कामनाओं को पूरा करें साथ ही छेतर की जनता से बाराम बार विनम्र अपील है कि इस निशुल्ग स्वास्थ परिछन सिविल का लाब उठाएग एसार होस्पिटल चिकली दूर्ग को सेवा का जरूर मौका जें धन्यूर्ग नमस्कार मैं डॉक्टर सौरप कुमार सिंग दन्तरोग मिशस हैके एसा होस्पिटल एम्रिसार सेंटर चीफली में कारेग्रत हूँ हमारे अस्पताल के तरफ से दिनांग 20 अक्टूबर से लेकर 31 अक्टूबर तक समय सुबर 10 वजे से लेकर 3 वह तक निशुल्ग स्वास्थ परिछन सिविल आरुजन किया गया है अस्पताल प्रवंधन ने छेतर के लोगों से निशुल्ग स्वास्थ परिक्षन शिविर का लाव उठाने की अपील की है शिविर का समय सुबर 10 वजे से दोपहर 3 वजे तक निर्दारित किया गया है ग्रेंड एशियन न्यूस के लिए संजय दुबे चेत्रों में व्रद्य जनों ने मद्दान करने का संकल्प लिया। दौरान शहर के लोगों को मद्दान करने की शपत दिलाई जा रही है। साथ ही स्यम मद्दान कर दूसरों को भी मद्दान करने प्रे रित करने का संकल्प दिलाया जा रहा है। Grand Asian News के लिए संजय दुवे। यहाँ वक्त है एक और शोटे से ब्रेक का। टेंशन नादो, शीवाले नन्हे नन्हे प्यारी जान, पढ़ेंगे लिखेंगे, तभी तो बनेंगे भारत की पहचान, बच्चों से ही है कल का भविश्य, तो आईए, उदे पब्लिक स्कूल में जल्द ही एड्मिशन कराईए, जी हाँ, एड्मिशन शुरू हो चुके है, नरसरी से कक्षा 8 फी तक, स्थित 2019 से, गुनवक्ता भर सिक्षा प्रदान करने वाला आपके शेत्र में पहली बार, जिसका नाम है उदे पब्लिक स्कूल, जी हाँ, सभी कक्षाओं के लिए निशुर्क प्रवेश, स्कूल नरसरी से कक्षा 8 फी तक के लिए, इस वर्ष प्ले ग्रूप के भी की जा रही है, सरकार द्वारा 25 प्रतिशत छात्रों के लिए मुफ्त शिक्षा प्रदान की जाएगी, प्रवेश के लिए जल्दी करे, बस वैन की सुविधाय भी उपलब्ध है, पुस्त काले सुविधाय है, सिसी टीवी कैमरा, संगीत कक्ष, खेल, खेल और सांस्कृतिक कतिवी दिया, मल्टी परपस हॉल, महत्वपुन दिन और त्यावहारों को भी यहां मनाया जाता है, कंप्यूटर लैब और स्मार्ट क्लास सिक्षन सुविधाय भी उपलब्ध की जाती है, अगनी सुरक्षा के लिए भी सुविधाय उपलब्ध है, बच्चों के अंग्रे किसी बोलने पर भी महत्वपुन ध्यान दिया जाता है, तो फिर देरी किस बात की, जल्दी कीजिए, क्यूंकि एडमिशन शुरू हो चुके है, उदे पबलिक स्कूल में, आपके निकट उदे कॉलेज कैमपस, निकट एसी सी बोगदापूल, नंदनी रोड, जामुल भिल अब किसानों की समस्याओं का हुआ समधान, जी हाँ, अब दुर्गजिले सहीत अनि जीलों के किसान भी हुए खुशाल, आपके अपने शहर दुर्गजिले में खुल गया है कमला मोटर्स, जहां उपलब्ध है, जादातर कंप्रियों के हार्विस्टर, उच्च क्वालिट सबसे उपर एक व्यवहार कुशल प्रबंधन और स्टाफ कमला मोटर्स, ग्रहाकों के विश्वास पर खरा, हमारा पता कमला मोटर, जी ए रोट, गंचपारा दुर्ग, कॉंटिक नंबर 9039879080 कä विश्छा आड़ीं विश्छार के विश्च के विशर मोटर्स, उरहान ऑंचपार papa, हुिए रिलावास, नाद zit आड़ीं, म healthy पंचपावाश प्रवाव के विश्च के विश्च के करने चाने फ्यांता झाल झाल ब्रेक के बाद आपका स्वागत है सेक्टर टू बी एसनल चोक में आदर्श नव योग दुर्गोस्तो समीति के तत्वाधान में नौरात्र पर्वपर माता दुर्गा की स्थापना की गई है साथ ही पंजाब की छटा बिखेरती जहांकी शहर वासियों के लिए आकर्शन का केंद्र बनी हुई है बितर चोबिस वर्षों से आदर्श नव योग दुर्गोस्तो समीति के द्वारा नौरात्र पर्वपर भवे आईजन के जाते रहे है इस चोबिस वे वर्ष में विशाल सुंदर प्रतीमा माता रानी की पंडाल में स्थापित की गई है वहीं जोत प्रजवरित किये गए है साथ ही साथ पंजाब की छटा बिखेरती जहांकी भी आकर्शन का केंद्र बनी हुई है रोजाना यहां हजार शद्धालू माता के दर्शन करने वर्जाकियों का लुट्व उठाने पहुच रहे है किस दो जए हम कौर से प्रू़ hug वो को भी प्रूव माँदी में सECH का प्रूव प्रूप भी सचब बनाः बना प्रूब कि यहां पहुंचे शद्दालों ने अपनी प्रतिक रिया दी बहुत ही शोना लगते हैं बहुत ही वक्तों के ऊपर आयू यश्किर्टी रंधान की अव्रति वर्जाएं विसे श्तौर्पर से दिद्मति रस्मी सिंजी को बहुत बहुत सादुवाद बहुत आशिरवाद जय माता की बारहाल अपने सुरूप में माता पंडाल में विराजमान हैं प्रति दिन पहुंचे यहां शद्धालों दर्शान लाब लेकर आशिरवाद करहन कर रहे हैं खपरी इस्थित माइल इस्टोन जूनियर अकेडमी में भव्यता से डांडिया और रामणवाद का आयूजन किया गया बच्चों ने अपना डांडिया प्रदर्शन कर जोहर दिखाया बताते कि शाला की डायेक्टर मंता शुकला बच्चों को प्रतिक तिवहारों को मनाने के लिए बड़ा ही उत्साहवर्धन करती है और उसमें उनका विशेस योगदान भी रहता है डायेक्टर मेडम ने इस तिवहार क के लिए बच्चों को ना सिर्फ जागरु किया बलकि डांडिया का भ्यास कराया और डांडिया के साथ रावनवद का भी कायक्रम वहाँ पर किया इस दोरान बच्चों ने उत्साहित होकर कायक्रम में हिस्सा लिया यह खबर उन बच्चों के लिए जो अपने माता पिता को मरणों परांत भी अकेला छोड़ देते हैं जिसे उन्हें मोख्छ नहीं मिल पाता और वे इसी दुनिया में भटकते रहते हैं परंतु अब ऐसे माता पिता की अस्थियों को विसरजित कर उन्हें मोख्छ दिलाने का बीड़ा स्वर्गधाम सेवा समीती ने उठाया है इस नेक कारे की शुरुवात कप से और कैसे हुई इसकी जानकारी हमें समीती के अध्यक्च अशोग जी ने दी आप भी देखिए यह खबर जो आपको जगजोर कर रख देगी नमस्कार दोस्तों आज एक बहुत ही अच्छी खबर हम आपको दिखाने जा रहा है हम खड़े हैं इस वक्त बेराई शहर के रामनगर मुक्ति धाम में और इस मुक्ति धाम में लोगों का अंतिम संसकार होता है परिवार आते ह है जो यहां पर 20 वर्षों से लगभग 40 परिवारों के अंतेश्टी की राख और मटके पड़े हुए हैं जिनकी सुद लेने वाला कोई नहीं है और कहते हैं कि मृत आत्मा को शांती तभी मिलती है जब उनकी अस्तियां विसर जित की जाए स्वर्गधाम सेवा समीति के अशोग जी ने ये बीड़ा उठाया है कि वे लोग जो अपने उन परिवारों को भूल गए हैं जो उनके बीच में नहीं है और छोड़ चुके हैं वे उन सभी को सभी की आत्मा को शांती देने के लिए आज मुक्तिधाम राम नगर पहुचे है हम बात करते हैं अशोग जी से अशोग गरेन इसीय नियूज में आपका स्वागत है कि अशोग जी जानना हैं रही बहुत अच्छा काम मरने के बाद अंकी अंतिस्टी के बाद उनके परिवार ने उनने छोड़ दिया और ऐसा कहा जाता है कि जब तक अंतिस्टी के तो कैसे यह संभव हो पा रहा है कि आज यहां 20 साल से जिनके परिवारों ने छोड़ दिया है आज यह पुनित काम करने जा रहे हैं जी मेरे लिए स्वभागी की बात है मैं अपने को स्वभागी साली मानता हूं कि दैनिक भासकर पत्रिका जिसका मैं रोज अध्यान करता हू उसे कि मात्यम से ये मेरे को जनकरी मिली तो फिर मेरे ध्मतरी के महापाओर श्री विजाईधा-उंगन सांपर्क साधा चूपी मेरा स्टूदेंट भी रहाया पढ़ाया उमने ना ततभृत दिखाई इसमा ost अ इत्जॉक्र थिने कहा कि ए ततकाल अधेन ने का सुचना दी कि सर आप अपके नाम के आदेश हो गया है कली मिरे इन से चर्चव हुई मैं आज पहुजी है यह तो अपने शासन प्रशासन से इजाजत की बात की जो आपको मिल गई है मुझ है क्या ऐसे जिनके अस्तिया अभियाभी सर्जीत करने जा रहे हैं क्या उन परिवारों की शॉणों स्वस्तियां और का उता है जिनोंना अस्तिया छोड़ी है अपना पता ही गलत बता है या अपना फोन नमबर गलत बता है या किसी नोकर का फोन नमबर दे दी है या फोन नमबर बदल दी है या मकान का पता भी कुछ गलत बता है पता चला कि नगर निगम बहुत प्रयास करी उसके बाद भी संपर के साधना मुश्किला बीस साल से पड़ी अस्तिया अब कुन आएगा तो कोई भी भगवान ने कोई मसिया बनाया होगा जो इस काम करने के लिए तो अपने स्वरूप में हमारे को भिष दिये काम करने के ऐसा में मानता है कि भविष्य में अजोग साब अगर कभी ऐसा होता है कि कोई परिवार चाहे उनका नाती पोता जिन्हें पता ही नहीं हो कि ऐसा कुछ हो वह जागरीत हो जाए और अचानक से वह सवाल कर बैठे कि आप होते कौन है मेरे जादा कि इस सर्जीद करने वाले उस कंडिशन में क्य परिए हमने यह भी चीज देखा है रक्तदान करने के बाद भी लोग हमारा कालर पकड़े हैं यह पारंगत हो गए हैं आप मैं तो चाहता हूं कि कोई आए और मुझे गाली दे मैं चाहता हूं कि यह परिजन आए जिनका मैं कल अस्तिवी सर्जन परसुए अस्तिवी सर्ज मैं तयार है यह जो पुनितकार के अपने जो जो कर रहे हैं इसकी शुरुवात कैसे हुई रिणा कहां से मिली और कैसी प्राणा मुख्यकार जीवन का हर काम कि कश्रे सिर्फ और सिर्फ अपने माता-पिता को देता हूं कि मैंने लावारी स्माहिला की लास देखी मेरे सिर्फ माता-पिता की सेवा कर लो सिर्मोर रहोगे दुनिया में भगवान भी आपके सिर्फ को जुकने नि देंगे यह यह मेरा थीम है जीना का और उस महिला को पता चला लावारी से 2004 मी स्थापना की मानेंगे निए हर मेडिया वाले मेरे धंतरी साब आपको संबर्ग यह एक सरीर के पांस तुकड़े होते हैं मैंने अमतिंग सब्सक्राइब उनकरते हैं उसका सारा वीडियो है पूरा वीधी विदान से आप मानेंगे निए ₹100 मैं जब शुरू किया तरपन तो लोग नहीं आते थैं अब तो 1 बजा लंगर खुलता और नहें तक लंगर च ह dependence रांत्र मिलतीं को आप जो सनातन धर्म कोई अलग काम नी कर मन में कोई घबराहट किसी प्रकार का वो नहीं आया देखने जब सुरूम जब खोले दे तो लगता था यार कुछ हो गया तो कैसे हो गया तो कैसे हो गया लगता था लेकिन अब उन आत्माओं की ताकत हमारे अंबर आगी ऐसा मेरोग लगता है तड़ पड़ कर लेते हैं और यहां से जो स्तिकलर जाएंगे जो आप लेके जाएंगे किस तरह से उनका यह अंतिम सवाल है किस तरह से आप कहां पर करेंगे उनका सब्सक्राइब मैं तो इनका तरपन अपने परीजन मान के करूंगा यह मैं आपको बादा करता हूं क्योंकि 20 साथ से काम करकर करके मुझे पता चल गया है कि अगर भगवान ने मेरे इनके लिए भेजा है मैं इनका कोई नो कोई रिस्तेदार हो हूं क्य talk और जित्रत्रतला गंगा ने दिए रुद्री तरुदृष्व सामने बहुत बड़ा नदी महानदी महां पे मैं इंका थरपन करोंगो अस्ति विसर्जन करूंगा और प्रतिवर्श इंक दरपन भी करूंगा इंका पेणदान थे करूंगा और असा हो एमं आयवस्ता conversion में अगर दूआ हो तो अगले में अगर ब्रह्म मखकापाली में भी इनका अरूपन पर नदान करते हैं जो इस तरह का कृत्टे करते हैं भूल जाते हैं हमारे चैनल के माध्यम से हमारे दर्श को क्या संदेश दिना चाहेंगे उन बच्चों को कुछ नहीं बोल सकता है। जो भी करेंगे जो भी बोलेंगे भगवान जी करेंगे। लेकिन जो अभी है जिनके पास माता पिता है जिनके पास माबाब धरोहर है जिनकी उनसे मैं हाद करवद्ध प्राथां करता हूं जी तोड़ उनकी सेवा किजिए मिठे मिठी बात करिए रोज पहर दबाईए रोज उनकी सेवा करिए मैं जुटनी बोल्दा भगवान जी उन सेवा समिति के अशोग जी है ऐसे भी हम सुनते हैं और कहते भी हैं बहुत लोगों कि मोज़े सुनते हैं कि माबाप की सेवा में ही स्वर्ग है इन्होंने भी आज साफ कर दिया हमारे चैनल के माध्याम से हमारे दर्शकों को उन्होंने बताया है कि आपके पास जीवीत माबाप हैं उनके रहते उनकी सेवा कर लीजिए और इस तरह का कृते करने वालों को तो यह चाहते हैं कि ऐसे लोग सामने आएं ताकि यह उन्हें यह बता सके कि यह करना गलत है ग्रेंडेसेन न्यूस के लिए केमरमेन हर्श सुनी के साथ राम नगर मुक्ती धाम से मैं हूं संतुष्य कुरुद में माद धुर्गा की इस्थापना कर पूरे विधी विधान से पूजा अर्चना की जाती है साथ ही आम जनता के मनुरंजन के लिए ज्ञाकिया भी बनाई जाती है इस वर्स समीती द्वारा स्री कृष्ण लीला का संपूर्ण चित्रा ज्ञाकियों के माध्यम से किया गया है जिसे देखने प्रती दिन हजारों की संख्या में लोग पहुंच रहे हैं नियू एस विका समीती धाचा बहुन भिलाई के सौजने से नियू इश्टार सारुजनिक शेशी दुर्गा पूजा उच्सो समीती के तत्वधान में विकात 28 वर्सों से अनवरत माता दुर्गा की प्रतिमा विराजीत कर नौरात्व का तेवार मनाय जाता है और शहर के आम जन्मानस जो यहां माता के दर्शन के लिए आते हैं उनके लिए प्रतिवर्ष अलग-अलग विश्यों को लेकर जाकिया भी बनाई जाती है बीते वर्ष में स्वर्ग नर्ग की जाकी यहां बनाई गई थी जिसने पूरे भिलाई शहर में प्रतम स्थान प्राप्त किया था इस वर्ष भी जाकी का निर्मान किया गया है इस वर्ष श्री कृष्ण लीला को चरिता आर्थ करते हुए चलित जाकिया बनाई गई है पुना का वद, कंस का वद, श्री कृष्ण जी की रासलीला एवं श्री कृष्ण जी के द्वारा उठाये गए परवत की ज्हाकी भी देखने लाइक है। इसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो श्री कृष्ण जी की और भी लीलाएं बखु भी चरितार की गई हैं। इसके साथ ही कृष्ण जी की ब्रिज की होली भी दर्श को कमन मोह रही हैं। वही इस वर शमीती द्वारा लगाये गए पंडाल और माता जी की मूर्ती के दर्शन करने वैशाली नगर विदान सभा के भाजपा प्रत्यासी रिक्ये सेन भी पहुँचे और उन्होंने समीती और समीती के अध्यक्ष संभूनाज जैसवाल की जमकर तारीफ की और समीती क हर सदस्त की करमटता को सेलूट किया अधिकतर सोच रहती थी हमारे व्याशाली नगर विधान सभा वालों की पट्री के इस पार वालों की कि हमें सेक्टर साइट या पट्री के उस पार हमको दर्शन के लिए जाना है लेकिन अब यह देखने को आ रहा है कि दो दराज से चाहे राइपूर हो दो गो बेमेतरा ह साजार हो सेक्टर 10 से सक्टर 1 तक हो भूड़कों के लोग वो सारे लोग जो है कैलाश नगर दर्शन के लिए तो अधिकतर यह होता है कि व्यक्ति अपना जीवन जीता है और अपने अच्छा सोसता है कि मैं हर दिन अपने परिवार के लिए क्या करूं लेकिन यहां पर संभूविया बनाएं हैं यहां पर अच्छा लोगों के दर्षन संभूबिया को संभूविया जीने के लिए इभार काल में कुछ बीमस्दक्राव से उनके जेब में 100 उपर है तो 100 उपर निकाल के उदे देते हैं लोगों के लिए जीते हैं वो ऐसे संभूवियकों मैं माता को पड़ाम करता हूं मैं संभूवियकों भी पड़ाम करता हूं और निश्ची तुप से मुझे ऐसा लगता है आने वाले समय में क्योंकि नवरात्री लगता हैं साक्षाद दर्शन देती है जै माता दी जै माता दी जै माता दी कि आप कर दो कर दो कर दो अबस्ता है परन्यूस में आएगा मैंसाबिए विया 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 समीती द्वारा बनाये गए इस वर्ष स्रीकृष्ण लीला की जाकी एवं 29 वर्षों से लगातार माता जी की मुर्ती विराजीत करने के परिपेक्ष में समीती के कारेकारी अध्यक्ष एवं एक अन्य सदस्ट ने जानकारी दी बिसेज यह है कि हमारे अध्यक्ष त्री सम्भूजेस वाल जी हर साल एक नया उत्सो का आयोजन करवाते हैं मा का दर्बार लगता है और पूरी समीती के साथ एक सफल आयोजन का कारेकरम हमारी समीती सफल करती है जिसके लिए सम्भूजेस वाल जी को और पूरी समीती को बहुत बहुत धन्यवाद जो सबके योग से सबके कर्मों से यह करेकरम सफल होता है हमारे पंडाल पर आज तक कभी भी किसी प्रकार का बात भी बात इस पंडाल पर नहीं हुआ बिगत स्वर्ग नरक हमारी समीती बनाई थी और इस बास स्रिकिस्न रास लीला का जहांकी रखी गई है जो इसको भी हमारी समीती कारेकार्णी अद्यक्ष सम्भूजेस वाल दियक्ष के नेत्यतों में सफल करने जा रही है धन्यवाद यह पूरा कृष्णी जी का जाकी है यहां कृष्णी जी की लीला दिखाई गई है आज सक क्रिष्णी जी कैसे क्या जो भी है पूरा कृष्णी जी की लीला है अंदर में यार करने में यह लग जया है लमसम लमसम देर 20 से 25 दिन सर अभी तो यह हमारा तीसरा दिन है अब आगे पंचमी से यहां भीड देखा जाएगा अभी भी यहां पे दो से तीनजार लोग है लेकिन पंचमी से जो भीड बढ़ेगी वो भीड बढ़ेगी नियो श्टार सारुजनिक स्रेशरी दुर्गा पुजा उस्तो समीती के द्वारा माता दुर्गा के दर्शन के लिए आए शधालूँ एवं जहांकी को देखने आए दर्शकों के लिए उत्तम विवस्ता बनाई गई है जिससे किसी को भी परिशानियाओं का सामना ना करना प